नमस्ते, आज आपको दो सौ बयासीवें दिन का ईश्वरीय वरदान, परमपिता परमात्मा आज हमें एक सरल तरीके से, एक सरल व्यवहार को या एक सरल संस्कार को अपने जीवन में अपनाने के लिए कहते हैं और वो व्यवहार कौन सा है उसको आज हम बहुत विस्तार में देखेंगे। तो वो हमें किस तरीके से अपने संबंधों में भी और हर कार्य को संपूर्ण करने में भी मदद करता है। तो देखें आज परमपिता परमात्मा कहते क्या हैं इस वरदान में। बाबा कहते हैं कि हर बात में सार को ग्रहण कर, हर चीज की हर बात का एक सार होता है ना, या तो उस बात में कोई अच्छी बात छुपी हुई होती है हमें पता नहीं चलता, कहीं नुकसान दिखता है तो हमें पता नहीं चलता कि भैया ये नुकसान नहीं है एक्चुअली, ये एक्चुअली फ़ायदा हो रहा है। कोई चीज़ चली जाती है, हम सोचते हैं नुकसान हो गया, लेकिन वहाँ पर हमें कुछ फ़ायदा हो जाता है, हमारा कोई संस्कार बदल जाता है, हमें या अगर बहुत लगाव होता है तो हमारा लगाव छूट जाता है, हम फ्री हो जाते हैं। बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं। तो वो कहते हैं हर बात में सार को ग्रहण कर ऑलराउंड बनने वाले सरल पुरुषार्थी भव। ऑलराउंड कि कहीं से भी किसी भी बात से किसी भी कारण से हमें कोई असर ना पड़े। विस्तार में चलें, जो भी बात देखते हो, आँखों से देखते हैं, सुनते हो, आसपास होते हुए देखते हैं हम, चाहे वो परिवार में हो, चाहे आपके रूहानी परिवार में हो, रूहानी परिवार मतलब स्पिरिचुअल फैमिली में हो, जो ब्रह्मा कुमारी इसकी स्पिरिचुअल फैमिली में हो रहा हो, वहाँ पे कुछ दिख रहा हो आपको अच्छा बुरा कुछ भी दिख रहा हो, चाहे आपके घर बार में आपको अच्छा बुरा दिख रहा हो, चाहे मोहल्ले में, चाहे आपके समाज में आपको अच्छा बुरा दिख रहा हो कुछ, उसके सार को समझ लो और जो बोल बोलो। पहले तो सार को समझना, सबसे पहले पॉइंट तो हमें परमात्मा ने सिखाई है कि ड्रामा फिक्स्ड है, हर आत्मा का पार्ट फिक्स्ड है, और आत्मा का पार्ट हीरो का भी होता है, विलन का भी होता है, रोने वाला भी होता है, हंसने वाला भी होता है, सदा उदास रहने वाला भी होता है, सदा खुश रहने वाला भी होता है, कुछ बहुत ओवर एक्साइटमेंट में रहने वाली आत्मा होती है, कुछ बिल्कुल डिप्रेशन में होती है। हर आत्मा का पार्ट फिक्स्ड है। हमें अपने पार्ट को देखना है, दूसरों के पार्ट को देख करके उसका सार समझ लेना है, क्यों हो रहा है ऐसे, वो ऐसे क्यों कर रही है, ऐसे क्यों बोल रहा है, ऐसे क्यों बर्ताव है उसका, इनको समझ नहीं है, इनको अकल नहीं है, इतने पढ़े लिखे होकर भी ऐसे हैं ये लोग। ये हमें सोचना नहीं है, क्योंकि अगर हमें सार पता है कि हर आत्मा का पार्ट अपना है, ड्रामा में पार्ट फिक्स्ड है, कलयुग के लास्ट के इस जन्म में हमको हिसाब किताब चुकतू करने एक दूसरे के साथ में, चाहे वो धन के हों, चाहे वो तन के हों, चाहे संबंध के हों, ये सब कुछ करना तो हमें सार पता है, तो उसमें क्यों क्या क्वेश्चन नहीं आ सकता जिससे कि हम विचलित हो जाए। इसलिए बाबा कहते हैं जो भी बात देखते हो, सुनते हो, उसके सार को समझ लो और जो बोल बोलो, फिर आपके बोल कैसे होंगे अगर आपको सब कुछ समझ है? आप ईर्ष्या से नहीं बोलेंगे, आप नफरत से नहीं बोलेंगे, आपको अहंकार नहीं आएगा, आपको क्रोध नहीं आएगा। जो कर्म करो, उसके बाद जो कर्म जो आप करोगे उनके साथ में किस तरीके से व्यवहार में आओगे, बर्ताव में आओगे, उसमें सार भरा हुआ हो।
सार क्या हो? परमात्मा ने समझाया हुआ सार, यानी कि आपका अहंकार का सार, वो सार नहीं। तो पुरुषार्थ सरल हो जाएगा। फिर घड़ी घड़ी फंसना घड़ी घड़ी निकलना घड़ी घड़ी फंसना मतलब बंधनों में फंस जाना। कुछ कर्म कर दिया, कुछ गलत बोल दिया, फिर दिन भर उसी की याद में आप बैठे रह रहे, ऐसे क्यों बोल दिया मैंने, ऐसे नहीं बोलना चाहिए था। या अहंकार में आया, मैंने ठीक बोल दिया अच्छा किया मैंने ऐसे बोल दिया। ये चीज़ों में जो ऊपर नीचे होते हैं, महीने महीने निकल जाते हैं ऐसे, आपके अंदर से जो गिल्ट होता है कभी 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 अहंकार रह जाता है आपके अंदर, कभी गिल्ट रह जाता है आपके अंदर, वो चीज़ आपको आगे बढ़ने नहीं देती, परमात्मा से जुड़ने नहीं देती। ऐसा सरल पुरुषार्थी सब बातों में ऑल राउंड होता है। वो संभल करके डिप्लोमेटिकली हर एक के साथ चलता है। उसको किसी से कुछ घृणा, नफरत, ईर्ष्या नहीं रहती, उसको अपने मेरापन भी नहीं रहता। उसमें कोई भी कमी दिखाई नहीं देती। कोई भी बात में हिम्मत कम नहीं होती। उसने मेरे साथ में ऐसे कर दिया, अब मैं आगे कैसे बढ़ूं? उसने मेरे को ऐसे बोल दिया, मैं तो नहीं करूँगा। मतलब कि वो ना रूठते हैं, ना वो किसी से किसी से वो कभी ईर्ष्या में, घृणा में, नफरत में या किसी से बदले में आते हैं, बदले की भावना में तो वो क्यों ऑलराउंडर होते हैं वो? मुख से ऐसे बोल नहीं निकलते कि हम ये नहीं कर सकते, कि मेरे से तो भैया नहीं होगा ये बात, मेरे पास में ये क्षमता नहीं, मेरे पास में ये ताकत नहीं है। यहाँ पर अब बात सिर्फ़ तन से नहीं हो रही है, आप धन से भी सेवा कर सकते हो, मन से भी सेवा कर सकते हो, बोल से भी सेवा कर सकते हो, लेकिन परमात्मा ने बोला सबसे ऊँची सेवा होती है मनसा सेवा। किसी के बारे में अच्छा सोचना वो सबसे ऊँची सेवा है। उसमें आपका धन भी कम पड़ जाता है, तन भी कम पड़ जाता है, तन भी कम पड़ जाता है। तो परमात्मा कहते हैं मनसा सेवा सबसे ऊँची सेवा है। तो आप मन से तो अपने आप को एक रस बना करके औरों के साथ में व्यवहार जैसे करते हो ताकि चारों तरफ़ शांति बने रहे। अगर आप वैसी आत्मा हो तो आप ऑल राउंड आत्मा हो। ऐसे सरल पुरुषार्थी स्वयं भी सरल चित्त रहते हैं, खुद भी सरल चित्त रहते हैं, ईजी रहते हैं, कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं होती उनके जीवन में, और दूसरों को सरल चित्त बना देते हैं। दूसरे भी देख करके बोलते हैं अच्छा हाँ इतना सिंपल भी रह सकते हैं इस बात को जिसमें मेरे को अहंकार आ रहा था, घृणा, ईर्ष्या, नफरत आ रही थी, इसने इतने आराम से इस बात को अपने आप से काट लिया, इनको तो कुछ भी नहीं हुआ, तो फिर मैं क्यों इतना गुस्सा हो गया, मैं क्यों इतना गुस्सा हो गया, मेरे को क्यों इतना वो उत्तेजना आ गई। तो वो सीख पाते हैं सरलता को भी। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम एक ऐसा एग्ज़ाम्पल बने, लेकिन उसके लिए ऑलराउंड बनना बहुत ज़रूरी है। वो बनते कैसे हैं वो आप आके सीखते हैं। Brahma Kumari godly spiritual university, एक ही यूनिवर्सिटी जो कि स्पिरिचुअलिटी के बारे में निःशुल्क आपको फ्री में सिखाती है। तो आपको स्वागत है इस यूनिवर्सिटी में भी सीखने के लिए। आपका दिन शुभ हो। ओम शांति।